IAS PCS के स्टडी प्लेटफॉर्म पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो जैसे कि आप सभी को मालूम है कि हम लोग इस प्लेटफॉर्म पे geography पढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोग अपवाह तंत्र, ठीक है, नदी तंत्र के बारे में हम लोगों ने पढ़ना स्टार्ट किया है। दो जो महत्वपूर्ण नदी तंत्र हैं, गंगा और सिंधु, वो हम लोगों ने पढ़ लिया है। आज जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, ठीक है। तो ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र की अगर बात करें तो ये देश का एक प्रमुख नदी तंत्र है, ठीक है। विस्तार विस्तार से उतना कोई मतलब नहीं है। हाँ, ये देखिएगा कि विश्व की सबसे बड़ी नदियों में से एक है, ठीक। इसकी कुल लंबाई पच्चीस सौ अस्सी किलोमीटर है और भारत में इसकी लंबाई तेरह सौ छियालीस किलोमीटर है। वहीं गंगा की बात करें तो गंगा की कुल लंबाई two five two five kilometre है और भारत में चौदह सौ पचास। तो ठीक है, भले ब्रह्मपुत्र की लंबाई ज़्यादा है लेकिन भारत में इसकी लंबाई गंगा से कम है, ठीक है। अब कहाँ से निकलती है ये, तो इसका स्रोत तिब्बत में मानसरोवर झील के पास एक ग्लेशियर है, चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, ठीक। तीनों आपको याद रखना है, सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र, क्योंकि तीनों का जो ओरिजिन है वो लगभग एक ही जगह से होता है, ठीक है। सिंधु का हमने पढ़ा था बोखरचू हिमानी से, और सतलज का हमने पढ़ा था राकसताल झील से, और ये चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से। यहाँ पे इसको सांगपो के नाम से जाना जाता है, ठीक। तो सांगपो के नाम से महान हिमालय श्रेणी के समानांतर पूर्व की ओर प्रवाहित होती है और तिब्बत में ही इससे रांगो नदी दाहिने तट पे आकर मिलती है। अभी हम लोग मैप में सब कुछ देखेंगे। अब देखिए नामचा बरवा कहाँ पर है, अरुणाचल प्रदेश में। तो नामचा बरवा के पास ये मध्य हिमालय को काट कर एक महाखड्ड का निर्माण करती है, ठीक। और फिर सियांग या दिहांग के नाम से भारत में प्रवेश करती है। तो ध्यान रखिएगा कि जो ब्रह्मपुत्र है वो ब्रह्मपुत्र के नाम से भारत में नहीं प्रवेश करती है, सियांग या दिहांग के नाम से, ठीक। फिर ब्रह्मपुत्र कब बनती है, जब इसमें दो नदियां आकर मिलती हैं, दिबांग और लोहित। जब दिबांग और लोहित नदियां मिल जाएंगी उसके बाद इसको ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। इसको असम का शोक कहा जाता है। जैसे अभी हम लोगों ने कोसी के बारे में पढ़ा था तो कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। क्यों? क्योंकि वो बिहार में बाढ़ का कारण बनता है। तो वैसे ब्रह्मपुत्र नदी असम में बाढ़ का कारण बनती है, तो इसलिए इसको असम का शोक कहा जाता है। फिर माजुली द्वीप, माजुली नदी द्वीप जो है, जो कि भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ये असम में स्थित है, ठीक। चलिए अब सहायक नदियों की अगर बात करें तो बाएं ओर से अगर मिलने वाली नदियों को देखेंगे तो दिबांग है, लोहित, बूढ़ी दिहांग, धनसिरी, कलांग, मोरोनोई। दाईं ओर से मिलने वाली नदियां सुबनसिरी, कामेंग, जिया भरेली, पुथिमारी, ये सब नाम आपको याद रखना है, तिपकई, संकोश, तीस्ता, क्योंकि ये पूछ लेगा, ठीक है, एग्जाम में आयोग पूछ सकता है इसको। अब देखिए ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग या सियांग, असम में ब्रह्मपुत्र और बांग्लादेश में जमुना के नाम से, मतलब चार नाम है टोटल, चार नाम है और चार अलग अलग जगह है, तो इसको ध्यान रखिएगा। हम्म अब देखिए, अब आगे और कुछ देख लेते हैं। अब देखिए, जो सुबनसिरी है वो ब्रह्मपुत्र की सबसे बड़ी सहायक नदी। पहले हम लोग मैप देख लेते हैं, ठीक, फिर इस पे आएंगे। देखिए ये है मैप। अब देखिए यहाँ से निकल रही है मानसरोवर झील से ब्रह्मपुत्र और ऐसे पूर्व की तरफ बहती हुई, एक मिनट, पूर्व की तरफ बहती हुई ये देखिए ऐसे आ रही है, ठीक। तो यहाँ तिब्बत से निकल रही है, तिब्बत में इसको सांगपो के नाम से जाना जाता है। फिर ये नामचा बरवा चोटी है, नामचा बरवा चोटी के पास एक दिहांग गार्ज बनाती है, महाखड्ड बनाती है। उसके बाद जब महाखड्ड बनाने के बाद अरुणाचल प्रदेश में जब प्रवेश करती है तो देखिए यहाँ एक एरो बना हुआ है। एरो का मतलब है कि इसको अरुणाचल प्रदेश में अब दिहा, दिहांग या सियांग के नाम से जाना जाता है, ठीक। फिर आगे बढ़ती है, जब आगे बढ़ती है तो इससे दो नदियां आके मिलती हैं बाएं तट की, दिबांग और लोहित। जब दिबांग और लोहित मिल जाती हैं तब देखिए यहाँ पर इसको किस नाम से जाना जाता है, ब्रह्मपुत्र, ठीक। फिर आगे बढ़ती है तो इसमें बहुत सारी नदियां आकर मिलती हैं, बढ़ती जाती है जाती है जाती है। फिर हमने देखा था कि जो गंगा, गंगा की दो धार, दो धाराएं हो जाएंगी, एक पद्मा एक हुगली। तो यहाँ पर बांग्लादेश में एक जगह है ग्वालंदो, ग्वालंदो के पास ये जो ब्रह्मपुत्र है वो पद्मा से मिलती है। और फिर किस नाम से, पहले तो जमुना के नाम से बांग्लादेश में प्रवेश करेगी, जैसे ही बांग्लादेश में प्रवेश करेगी उसका नाम हो जाएगा जमुना। फिर जमुना के नाम से आगे बढ़ती ही रहती है, तभी उसमें पद्मा नदी आके मिल जाती है, ठीक। और मिलने के बाद इसको किस नाम से जाना जाता है, पद्मा, ठीक। देखिए कितना नाम बदल रहा है। उसके बाद एक नदी है बराक नदी, अभी इसको और डिटेल में डिस्कस करेंगे। बराक नदी, बराक नदी इसमें मेघना के नाम से मिलती है और फिर जब ये मेघना के नाम से मिल जाती है तो ये पद्मा और मेघना मिलकर मेघना नदी बन जाते हैं और फिर उसके बाद क्या करते हैं, अपना जल गिरा देते हैं, ठीक, डेल्टा बनाते हुए। लेकिन नाम इसका गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा ही है, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा कि पद्मा और जमुना डेल्टा कह दें, नहीं, इसका यही नाम है, ठीक। अब इसकी सहायक नदियों को देखते हैं। देखिए सबसे पहले दाएं तट की, दाएं ओर से मिलने वाली, तो दाएं ओर से मिलने वाली अगर देखेंगे तो ठीक है, पहले देखते हैं सबसे पहले कौन सी नदी आके मिलती है। तो सबसे पहले इसमें रांगो सांगपो नदी आके मिलती है तिब्बत में ही, ठीक। अब देखिए भारत की अगर बात करें तो सबसे पहले दिबांग, ठीक है, ये दिबांग है, लोहित है ये। उसके बाद बूढ़ी दिहांग कहाँ से निकलती है, पटकाई बूम से। उसके बाद धनसिरी, फिर कलांग, फिर मोरोनोई। मोरोनोई दो नदियों से मिलकर बनता है, दुधनोई और कृष्णोई।
ठीक, और सबसे लास्ट में इधर से आके मिल जाती है मेघना। तो सबसे पहले कौन मिलती है? बाएं तट की सबसे पहली नदी है रागो सांगपो नदी या रांगो नदी, और सबसे लास्ट में मिलती है बराक नदी या फिर मेघना नदी। ठीक, ये हो गया। अब हम लोग देखते हैं दाएं तट की। दाएं तट में सबसे पहले जो मिलेगी तो कौन सी होगी वो? सुबनसिरी। ठीक है, रंगा जो है वो सुबनसिरी की सहायक नदी है। उसके बाद कामेंग है, फिर पुथीमारी है, फिर मानस नदी है, फिर तिपकई है, फिर संकोश है, फिर ये बड़ी वाली ये जो चली आ रही है ये तीस्ता है, और तीस्ता की एक सहायक नदी है रंगीत नदी। ठीक, तो दो नदी आपको इसमें ध्यान रखना है। कौन कौन सी दो नदी ध्यान रखनी है आपको? एक तो तीस्ता नदी, ठीक, और संकोश नदी। देखिए जो संकोश नदी है वो वेस्ट बंगाल और असम के बीच में सीमा बना रही है, और जो रंगीत नदी है वो वेस्ट बंगाल और सिक्किम के बीच में सीमा बना रही है। और रंगीत नदी किसकी सहायक नदी है? तीस्ता की। ठीक है, तो ये इसको ध्यान रखिएगा कि थोड़ा मैप में देखेंगे तो आपको दिखेगा। ठीक है, उसके बाद अगर हम लोग और बात करें, अब किसकी बात करनी है? हाँ, ये देखिए माजुली नदी द्वीप जो है ये असम में है। ठीक, अब देखिए अगर हम लोग एक और नदियों की नदी की बात करें, बराक नदी, देखिए कैसे निकल रही है, ये निकलती है मणिपुर से, फिर ऐसे उत्तर की ओर प्रवाहित होकर जाती है नागालैंड, फिर दक्षिण की ओर प्रवाहित होकर आती है मिजोरम, फिर उत्तर पश्चिम में प्रवाहित होकर असम में, ठीक, फिर बहते बहते असम में जाती है और मेघना नाम से बांग्लादेश में मिल जाती है। ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा कितने कितने जगहों से ये निकल रही है। मणिपुर से निकल रही है, फिर नागालैंड जा रही है, फिर मिजोरम और फिर असम। अब देखिए इसकी कुछ सहायक नदियां हैं। अब सहायक नदियों का सीक्वेंस यहाँ पे है कि सबसे पहले आकर मिलती है जिरी, फिर सोनाई, धलेश्वरी, सिंगला और लोंगाई। इस सीक्वेंस में नहीं मिल, मतलब इस तरह नहीं मिलती, देखिए कैसे मिलती है, ऊपर नीचे होके मिलती है। सबसे पहले ये जिरी है जो ऊपर से आके मिलती है, फिर सोनाई नीचे से आके मिलती है, फिर धलेश्वरी इधर से आके मिलती है, और फिर सिंगला और लोंगाई। तो सीक्वेंस अगर पूछेगा तो आप लोग बता दीजिएगा। देखिए यहाँ मैंने छोटा सा मैप बना दिया था, मतलब कि जो तीस्ता नदी है वो सिक्किम और वेस्ट बंगाल के बीच में है, और जो संकोश नदी है वो वेस्ट बंगाल और असम के बीच में। मतलब लर्न करने के उससे कि वेस्ट बंगाल को बीच में रख दीजिए, एक तरफ सिक्किम एक तरफ असम, जहाँ सिक्किम है वहाँ तीस्ता, जहाँ असम है वहाँ संकोश। ठीक, चलिए मैप वाला तो काम हो गया। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा इसको पढ़ लेते हैं। देखिए सुबनसिरी जो हमने देखा अभी, ब्रह्मपुत्र की सबसे बड़ी सहायक नदी है। ठीक, ये तिब्बत के पठार से निकलकर अरुणाचल प्रदेश और असम में बहती हुई ठीक है, ब्रह्म, लखीमपुर जिले में ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है। तो ये सब नहीं याद करने की ज़रूरत है, बस इतना याद रखिएगा कि जो सुबनसिरी है वो ब्रह्मपुत्र की सबसे बड़ी सहायक नदी है और रंगा नदी सुबनसिरी की सहायक नदी है। ठीक, फिर आते हैं संकोश। संकोश नदी अभी हमने देखा, संकोश नदी भूटान से निकलती है और असम तथा पश्चिम बंगाल के बीच में सीमा बनाती है। ठीक, फिर नेक्स्ट है तीस्ता नदी। तीस्ता नदी सिक्किम की, ये इंपॉर्टेंट है, जेमू ग्लेशियर से निकलती है और ब्रह्मपुत्र से मिलने वाली अंतिम सहायक नदी है। ठीक है, फिर इसके मिलने के बाद ही बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाने जाने लगता है ब्रह्मपुत्र को। ठीक है, देखिए अगर यहाँ देखेंगे, ये देखिए तीस्ता नदी है, ये है तीस्ता नदी। इसके बाद जैसे ही मिलेगी तो ऐसे ही क्या जाने जाने लगेगा इसको, जमुना के नाम से ब्रह्मपुत्र को। उसके बाद देखिए, उसके बाद क्या है कि इसके बाद ब्रह्मपुत्र नदी जो कि जमुना के नाम से बहती है, गंगा से आकर मिल जाती है। और फिर संयुक्त धारा पद्मा कहाँ पर दोनों मिलती हैं, ग्वालंदो में। फिर बराक नदी की बात करें तो बराक नदी मणिपुर से निकलती है, भारत के असम, नागालैंड, मिजोरम इन जगह से बहते हुए बांग्लादेश में प्रवेश करती है। ठीक है, फिर इसको कहीं-कहीं सूरमा के नाम से जाना जाता है, फिर मेघना के नाम से जाना जाता है। ठीक, फिर बराक नदी मेघना नदी से मिलकर पद्मा में मिल जाती है और फिर लास्ट में पूरी पूरा पानी मेघना के नाम से जाना जाता है और फिर यही मेघना नाम से जो नदी है वो बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। सोचिए अब, एक नदी निकलती है भागीरथी से, भागीरथी नाम से, एक नदी निकलती है भागीरथी के नाम से और एक नदी निकलती है सांगपो के नाम से, मतलब ब्रह्मपुत्र। दोनों नदियां खूब सारा पानी लेके आ रही हैं, लेकिन जैसे ही दोनों मेघना में मिलती हैं तो ये लोग मेघना के नाम से अपना जल कहाँ गिरा देती हैं, बंगाल की खाड़ी में। और यहीं पे विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा का निर्माण होता है। ठीक, तो ये था आपका ब्रह्मपुत्र नदी। अब जब भी इसको आप क्लास करने के बाद अगर आप रिवीजन करिएगा या क्लास करते टाइम मैप लेके ज़रूर बैठिएगा। ठीक है, मैप में अगर आप लोकेट करते रहेंगे तो आपको चीज़ें अच्छे से याद हो जाएंगी। ठीक है, तो रिवाइज़ करते रहिए, घटना चक्र सॉल्व कर, कर लीजिएगा। Thank you.